आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने झुग्गी झोपड़ी पुनर्वास परियोजना का किया शुभारंभ। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 के तहत बालिकाओं को अंतरित की प्रोत्साहन राशि। बेमौसम बारिश होने से जबलपुर में मटर की फसल को जबरदस्त नुकसान, आधे क्षेत्र में भी नहीं हो पाई बोवनी। और टाइगर रिजर्व के बफर जोन में भी पर्यटक कर पाएंगे सफर, सतपुड़ा टाइगर रिजर्व से हुई शुरुआत। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने आज नईदिल्ली के कालकाजी में झुग्गी झोपड़ी पुनर्वास परियोजना की शुरुआत की। योजना के अंतर्गत तीन हजार चौबीस नवनिर्मित ईडब्ल्यूएस फ्लैट का उद्घाटन किया और लाभार्थियों को चाबियां प्रदान की। इस पुनर्वास परियोजना का उद्देश्य झुग्गीवासियों को बेहतर और स्वस्थ वातावरण देने के साथ बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराना है। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि आज का ये दिन ऐतिहासिक है, जब झुग्गी बस्तियों में रहने वाले नागरिकों को अपने घर मिले हैं। उन्होंने कहा कि गरीबों को पक्के घरों की चाबियां सौंपना सरकार की उल्लेखनीय उपलब्धि है। मध्यप्रदेश स्थापना दिवस के कार्यक्रमों की श्रृंखला में आज दूसरा दिन लाडली लक्ष्मियों के लिए समर्पित रहा। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के रविन्द्र भवन में लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 का क्रियान्वयन प्रारंभ किया। समारोह में लाडली बालिकाओं को उच्च शिक्षा के लिए पहली किश्त बारह हजार पांच सौ रूपये की प्रोत्साहन राशि वितरण की गई। गौरतलब है कि लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 में लाडली लक्ष्मी बालिकाओं को उच्च शिक्षा के लिए दो किश्तों में पच्चीस हजार रूपये की प्रोत्साहन राशि देने का प्रावधान किया गया है। श्री चौहान ने कहा कि प्रदेश में बेटी को बोझ नहीं वरदान समझना चाहिए। इसी मंशा के साथ पंद्रह साल पहले वर्ष 2007 में लाडली लक्ष्मी योजना शुरू की गई थी। श्री चौहान ने कहा है कि जिन बेटियों को मैंने गोद में खिलाया है वे अब कॉलेज जाने लगी हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज भोपाल में तात्या टोपे नगर स्टेडियम के पीछे विकसित लाडली लक्ष्मी वाटिका में लाडली बेटियों के साथ पौधे रोपे। गौरतलब है कि प्रदेश के सभी जिलों में लाडली लक्ष्मी वाटिकाएं विकसित की जा रही हैं। इसे एक पार्क लाडली लक्ष्मी बेटियों के नाम दिया गया है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने लाडली लक्ष्मी पथ का लोकार्पण भी किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा, बड़े लोगों के नाम पर सड़क का नाम रखने की परंपरा पुरानी है। देश दुनिया में आज पहली बार बेटियों के नाम पर किसी मार्ग का नामकरण किया जा रहा है। भोपाल में भारत माता चौराहे से पॉलिटेक्निक चौराहे तक का मार्ग जो अभी स्मार्ट सिटी सड़क से जाना जाता था, अब लाडली लक्ष्मी पथ के रूप में जाना जाएगा।
लाडली लक्ष्मी 2.0 के तहत मंदसौर में इक्यावन लाडलियों को छह लाख सैंतीस हजार पांच सौ रूपये की प्रोत्साहन राशि सीधे खातों में ऑनलाइन अंतरित की गई। अशोकनगर में राजमाता चौराहे से गुना बाईपास लाडली लक्ष्मी पथ का लोकार्पण किया गया। साथ ही वार्ड क्रमांक तीन में लाडली लक्ष्मी वाटिका का लोकार्पण भी हुआ। देवास के मल्हार स्मृति मंदिर देवास में राज्य स्तरीय कार्यक्रम का लाइव प्रसारण देखा और सुना गया। चिमनाबाई स्कूल में लाडली लक्ष्मी वाटिका शुरू की गई। वहीं बालगढ़ जाने वाले मील रोड को लाडली लक्ष्मी पथ के रूप में लोकार्पित किया गया। सतना में लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 के अंतर्गत कार्यक्रम हुआ, जिसमें क्षेत्रीय सांसद गणेश सिंह भी शामिल हुए। सीहोर संवाददाता से मिली जानकारी के अनुसार सैकड़ाखेड़ी मार्ग को लाडली लक्ष्मी पथ और टाउन हॉल के बगीचे का नाम लाडली लक्ष्मी वाटिका रखा गया है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने रबी फसल मौसम 2022-23 के लिए आज उर्वरकों की नई दरें घोषित की हैं। फॉस्फेटिक और पोटेशिक उर्वरकों पर पोषण आधारित सब्सिडी की नई दरें मंजूर की गई हैं। नाइट्रोजन के लिए अट्ठानवे दशमलव शून्य दो, फास्फोरस छियासठ दशमलव नौ तीन, पोटास तेईस दशमलव छह पांच और सल्फर के लिए छह दशमलव एक दो रुपये प्रति किलोग्राम दर तय की गई है। नई दरें पिछले महीने की एक तारीख से लागू हो गई हैं और अगले साल इकतीस मार्च तक प्रभावी रहेंगी। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI की अध्यक्षता में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में उर्वरकों के लिए इक्यावन हजार आठ सौ पिचहत्तर करोड़ रुपए की सब्सिडी मंजूर की गई। इससे किसानों के लिए फॉस्फेटिक और पोटेशिक उर्वरकों की उपलब्धता सुगम बनेगी और वे रबी मौसम 2022-23 के दौरान ये उर्वरक सब्सिडी युक्त दामों पर प्राप्त कर सकेंगे। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या फिर AIR news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। राज्य में सर्वाधिक मटर पैदावार करने वाले जबलपुर जिले में इस साल बारिश होने से भारी नुकसान हुआ है। साल 2022 में पैंतीस हजार हेक्टेयर में मटर की बोनी करने का लक्ष्य रखा गया है, जबकि अब तक सिर्फ बीस हजार हेक्टेयर में ही बोनी हो पाई है। ये बोनी का लगभग अट्ठावन प्रतिशत ही है। गौरतलब है कि एक जिला एक उत्पाद में जबलपुर का मटर शुमार है। जबलपुर प्रतिवर्ष बाईस हजार मैट्रिक टन हरे मटर का उत्पादन करता है। यहाँ हर साल चार सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का मटर किसान बेचते हैं। वहीं मटर की ब्रांडिंग के लिए प्रशासन ने जबलपुरी मटर का टैग बनवाने का निर्णय लिया है। गौरतलब है कि जबलपुर का 80 प्रतिशत हरा मटर महाराष्ट्र, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश में भी निर्यात होता है। विदेशों की बात की जाए तो जबलपुर का हरा मटर जापान और सिंगापुर के व्यंजनों के लिए भी निर्यात किया जाता है। जबलपुर जिले में शाहपुरा, पाटन, मझौली में सबसे अधिक मटर किसान लगाया करते हैं।
प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के तहत पिछले आठ सालों में बिक्री में सौ गुना से अधिक वृद्धि हुई है। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर मनसुख मांडविया ने आज ये जानकारी दी। उन्होंने कहा कि परियोजना के तहत दवाओं की बिक्री 2014-15 में सात करोड़ रुपए से बढ़कर 2021-22 में लगभग आठ सौ चौरानवे करोड़ रुपए हो गई है। एक ट्वीट में डॉक्टर मांडविया ने कहा कि दवाओं की बिक्री ने नई ऊंचाइयों को प्राप्त किया है। इस परियोजना में सभी को गुणवत्तापूर्ण और सस्ती दवाएँ उपलब्ध कराई गई हैं, जिससे स्वास्थ्य सेवा के क्षेत्र में नई क्रांति आई है। वन विभाग ने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए बफर जोन को खोल दिया है। अब पर्यटक और आम नागरिक वन विभाग से अनुमति लेकर तामिया, देलाखाड़ी के टाइगर रिजर्व का भ्रमण कर सकेंगे। मध्यप्रदेश के स्थापना दिवस के मौके पर एक नवंबर से Satpura tiger reserve Delakhadi Tamia buffer zone में जंगल सफारी का शुभारंभ किया गया। बफर जोन में सफारी के लिए वन विभाग ने 35 किलोमीटर क्षेत्र आरक्षित किया है। वहीं 20 किलोमीटर साइकिल से यात्रा होगी, जबकि 6 किलोमीटर पैदल यात्रा निर्धारित की गई है। अधिकारियों ने कहा कि बफर जोन का पर्यटक और आम नागरिक नियमानुसार अधिकृत रूप से सफर कर सकेंगे। इस दौरान वे वन्यजीव प्राणी और वन संपदा का अवलोकन भी कर सकेंगे। इसके लिए किराया भी तय किया गया है। बैतूल में चार नवंबर को प्रातः ग्यारह बजे से कलेक्ट्रेट परिसर में रोजगार मेला आयोजित किया जाएगा। रोजगार मेले में विभिन्न कंपनियों, संस्थाओं के प्रतिनिधि भाग लेंगे। जिला व्यापार और उद्योग केंद्र के महाप्रबंधक रोहित डावर ने बताया कि रोजगार मेले में अलग अलग कंपनियों के सैकड़ों पदों पर नियुक्ति की जाएगी। कंपनी के पद के अनुसार योग्यताएँ कक्षा आठवीं उत्तीर्ण, दसवीं उत्तीर्ण और आईटीआई डिप्लोमा रखी गई है। इच्छुक आवेदक रोजगार मेले में भाग लेकर रोजगार प्राप्त कर सकते हैं। अब कुछ समाचार संक्षेप में। नर्मदापुरम जिला मुख्यालय से आठ किलोमीटर दूर स्थित नर्मदा और तवा के संगम स्थल बांद्राभान में कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर चार दिवसीय मेले का आयोजन किया जा रहा है। खेल और युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया आज शिवपुरी आई। वे लद्दाख में शहीद हुए वीर सपूत अमर शर्मा के घर पहुंची और शोक संवेदना व्यक्त की। आंवला नवमी के मौके पर आगरमालवा जिले में महिलाओं द्वारा आंवले के वृक्ष की पूजा आराधना कर परिक्रमा की गई। मुख्यमंत्री जनसेवा अभियान के अंतर्गत गुना जिले में दिव्यांगजनों के लिए विशेष शिविर का आयोजन चार नवंबर को आयोजित किया गया है। कानूनी जागरूकता के लिए गुना में तेरह नवंबर तक विधिक साक्षरता शिविर आयोजित किया जा रहा है। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।